Pointing Devices Objectives Pointing Devices का लेसन करने के बाद आप जान सकेंगे कि Computer Mouse क्या है, इसके मुख्तलिफ functions क्या है और इसकी इलावा चंद और Pointing Devices कौन सी हैं? Mouse इस वाक्त आप स्क्रेन पर जो डिवाइस देख रही हैं, हम उसे Mouse कहती हैं ये एक ऐसी डिवाइस है, जिसकी मदद से हम Computer Screen पर किसी चीज़ की बाआसानी निशान दही कर सकते हैं बजाहिर ये एक चोटी सी डिवाइस है, लेकिन है बड़े काम की बाजार में मुख्तलिफ किसम के Mouse मौजूद हैं, जिन में से कुछ इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये सब देखने में मुख्तलिफ जरूर हैं, मगर ये काम एक ही जैसा करते हैं हम इन में से एक को तफसील से देखेंगे ये एक आम माउस है, हो सकता है कि आपका माउस इस माउस से मुख्तलिफ हो जरा गोर से इसको देखिए, इस पर दो बटन लगे हुए हैं दाइम बटन को राइट माउस बटन और बाइम बटन को लेफ्ट माउस बटन कहते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि माउस को इस्तमाल करने के लिए इसे कैसे पकड़ा जाता है। आप देख रहे हैं कि माउस को माउस पैट पर रखा हुआ है। देखिए कि माउस को पकड़ने के लिए हाथ की हतेली को इसके उपर रखा जा रहा है और हाथ की उंगलियों से इसे गरिफ्ट में लिया जा रहा है। ये बात नोट करें कि पहली उंगली को माउस के left button पर रखा गया है और दूसरी उंगली को माउस के right button पर रखा गया है। इस वक्त आपको screen के दो हिससे नजर आ रहे हैं। एक हिससे में mouse है और दूसरे हिससे में तीर का निशान। अब हम mouse को pad पर घसीट रही हैं। क्या आपने बाइं जानिब screen पर कोई तब्दिली महसूस की या आपको कुछ हिलता हुआ दिखाई दिया। जी हाँ, आप mouse को जिस संप में हिलाते हैं तो screen पर एक छोटा सा तीर का निशान भी बिलकुल उसी संप में हिलता है। इस तीर के निशान को mouse pointer, arrow या mouse cursor कहते हैं। अब हम mouse को दाइं जानिब घसीट रही हैं और जैसा कि आप देख रही हैं कि तीर का निशान भी उसी संप में जा रहा है। अब हम mouse को उपर की जानिब घसीट रहे हैं और जैसा कि आप देख रही हैं कि तीर का निशान भी उपर जा रहा है। Clicking and Double Clicking हमने mouse को इस्तिमाल करना तो सीख लिया। अब हम mouse के buttons का इस्तिमाल सीखते हैं। mouse के buttons दो तरिकों से इस्तमाल किये जाते हैं। पहले तरिकी में हम mouse के किसी भी button को एक मर्टबा दबाते हैं। इसको single click या click करना कहते हैं, क्यूंकि जब mouse का button दबाया जाता है, तो click की आवाज आती है. इसी तरह, अगर हम mouse के किसी button को एक second में दो बार दबाएं, तो इसको double clicking कहते हैं. डबल क्लिकिंग करते हुए इस बात का खास खयाल रखें, कि ये एक second के अंदर किया जाए, जैसा कि आप देख रहे हैं. आप देख रहे हैं कि हमने ये click किया, और अब दोबारा click किया, ये double clicking हरकिस नहीं है, बलके दो single clicks हैं. राइट क्लिकिंग, अभी हमने माउस के बाया बटन को इस्तेमाल करने की exercise की है, क्यूंकि माउस का बाया बटन आम तौर पर ज्यादा इस्तेमाल होता है. इसी तरह माउस का दाया बटन भी इस्तिमाल होता है माउस के दाया बटन को एक मरतबा दबाने की अमल को Right Clicking कहती है जिससे स्क्रीन पर कुछ और इंफरमेशन नजर आती है जैसा कि आप देख रही है इसकी डीटेल हम अगले लेसन में देखेंगे ड्रैगिंग आईए अब हम माउस का एक और इस्तमाल देखते हैं हम माउस की मदद से कंप्यूटर की स्क्रीन पर एक चीज़ को घसीट कर या ड्रैग करके दूसरी जगा पर ले जा सकते है इस अमल को ड्रैगिंग कहते हैं इस वक्त आपको स्क्रीन के दो हिससे नजर आ रहे हैं दाएं जानिब आपको माउस नजर आ रहा है और बाएं जानिब आपको एक किताब नजर आ रही है जिसे हम घसीट कर या ड्रैग करके उसके करीब पड़ी मेस पर रखेंगी सबसे पहले हम arrow को किताब के उपर लेकर आए हैं अब आप screen के दाएं तरफ देखिए यहाँ पर हमने mouse का बाया यानि left button दबाया है अब हम mouse pointer को मेज की तरफ घजी कर ले जा रही है देखिए mouse का बटन अब भी pressed है यानि दबा हुआ है अब किताब मेज के उपर आ चुकी है अब mouse का बटन हमने छोड़ दिया है ताके किताब मेज पर रही इस तरह आपने देखा कि हमने mouse की मदद से किताब को ड्रैग करके यानि घसीट कर मेज पर रखा है यह अमल dragging कहलाता है Other Pointing Devices Pointing Devices हर वो डिवाइस है जिसके मदद से हम computer की screen पर किसी चीज के निशान दिही करते है चुँके mouse के मदद से हम screen पर मुक्तलिफ चीजों के निशान दिही करते हैं इसलिए हम इनको Pointing Devices कहते हैं मगर mouse दुनिया की वाहिद Pointing Devices नहीं है इसके अलावा और भी Pointing Devices मौजूद हैं जैसे के trackball और trackpad यह एक trackpad है जो इस वक्त screen पर नजर आ रहा है यह एक छोटी सी screen जैसा होता है यह trackpad बहुत नाजुक सता से बनाया जाता है जैसा के आप देख रहे हैं जिस पर हाथ की उंगली रखकर दाएं, बाएं या उपर नीजे हिलाए जाए तो computer की screen पर तीर का निशान उसी संप में चलता है trackball यह एक trackball है यह भी एक Pointing Devices है मगर देखा जाये तो सर्फ एक ball है जिसे हाथ की मदद से घुमाया जाता है देखिए, इसको घुमाने से computer की screen पर arrow उसी संप में चलता है जिस संप में हम इसे घुमाते हैं Summary Module 1 के इस हिस्से में हमने mouse और दूस्ची pointing devices के बारे में देखा इसके साथ साथ हमने mouse के जरिये, clicking, double clicking, right clicking और dragging के तरीके भी सीखे और उनकी exercise की हमने इस हिस्से में ये भी देखा कि mouse को किसी pad पर घसीटने से screen पर एक तीर का निशान जिसे pointer कहा जाता है उसी संप में चलता है माउस के अलावा हमने track pad और track ball के बारे में भी मालूमात हासिल की ये भी pointing device है लेकिन माउस से थोड़ा मुक्तलिफ है